Hello students, on today we are going to see the lesson motion of the earth. यह लेसन जो है हमारा E V S part one का सेकंड लेसन है। ये स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप अगर आपको मेरा ये पढ़ाना अच्छा लगने लगा है तो प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि इस समय भी सभी ऑनलाइन स्कूल्स चालू हैं और बहुत सारे बच्चों को बहुत दिक्कतें भी आती हैं। तो मुझे, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों को अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं मोशंस ऑफ द अर्थ। तो पहले हम क्या समझेंगे यहाँ पे रोटेशन क्या होता है। तो रोटेशन के लिए हम यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पर ग्लोब दिखाया गया है, see the globe is here, और उसके आधार पर हम सब एक्सप्लेनेशन देखेंगे। The top turns around itself, हमें पता है एक टॉप जो है, ये देखिए इस तरह से टॉप होता है। हम इस एग्जाम्पल से ग्लोब को समझेंगे, ठीक है। तो ये टॉप जो है देखिए कैसे जब हम इसको घुमाते हैं तो वह अपनी ही इस पर घूमता रहता है, अपनी ही गति से घूमता है, खुद के आसपास घूमता है। तो जब ये खुद के आसपास घूमता है तो उसे हम क्या कहते हैं, रोटेशन कहते हैं। The top turns around itself, any object that turn about itself actually turns around a certain imaginary line. The turning of an object around itself is called rotation. और इस तरह से जब कोई ऑब्जेक्ट अपने आसपास घूमता है that is called rotation, and the imaginary line around which it rotates is called its axis of rotation. See, एक ग्रीन लाइन से हमें बताया गया कि एक इमेजिनरी लाइन है जिसके आसपास वो घूमता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, एक्सिस ऑफ रोटेशन। क्या कहते हैं हम उसे, axis of rotation. So now the earth's rotation. अब हम अर्थ की रोटेशन को समझेंगे। Take a globe like the one in the picture and spin it. एक ग्लोब लेना है हमें, देखिए यहाँ पर ये see the globe is here, एक ग्लोब लेना है और देखिए हाथ में एक उन्होंने क्या स्ट्रिंग जैसा बांधा हुआ है नीचे तक, तो उसकी वजह से हमें अपना जो ग्लोब है वह हाफ पार्ट में डिवाइड दिखाई दे रहा है ना। तो इस तरह से हाफ पार्ट है। लेकिन जब हम ग्लोब देखते हैं ना तो north and south pole, N और एस से हमें एक लाइन दिख रही है, है ना, तो वो हाफ की हुई है एक्चुअली। तो इससे हमें क्या समझ में आता है कि हमारी अर्थ थोड़ी सी झुकी हुई है। तो एन वाला जो भाग है वो नॉर्थ पोल कहलाता है, एस नीचे वाला जो भाग है वो साउथ पोल कहलाता है, और एन और एस को ये दर्शाने वाला क्या है, एक्सिस है। और नॉर्थ पोल के साइड वाला भाग जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहलाता है, और साउथ पोल के नीचे वाला जो साउथ पोल है और और इक्वेटर उनके बीच का जो भाग है वो क्या कहलाता है, सदर्न हेमिस्फीयर। ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर क्यों बनते हैं, तो यहाँ पर हमें एक इक्वेटर नाम की एक लाइन दी गई है। देखिए तो जब ये इक्वेटर लाइन की वजह से जब ग्लोब दो भाग में डिवाइड होता है तो वह नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर कहलाता है। ये सब इमेजिनरी लाइन है जिसे हमें सिर्फ इमेजिन करके चलना है और हमारी अर्थ को समझना है। ठीक है, सो अब यहाँ पे हमें ट्राई दिस बताया हुआ है ना, वो हम एक तरह पर से रीड कर लेंगे। Take a globe like the one in the picture and spin it. Note the line around which it rotates. Now take a plumb line and hold it close to the globe as shown in the picture. You will see that the plumb line and the Earth's axis are at an angle to each other. तो हम क्या देखते हैं कि जो प्लम लाइन ली है जिससे वो स्ट्रिंग बांधा हुआ है वो और अर्थ का एक्सिस है, उसकी वजह से एंगल फॉर्म होता है। That is the earth's axis is inclined और उसकी वजह से हमें अर्थ का एक्सिस इंक्लिन्ड होता हुआ दिखाई देता है। Earth rotates with its axis inclined like this. The line N S in the picture shows the earth's axis. और इस वजह से जो हम देखते हैं ना एक्सिस जो है वो इंक्लिन दिखाई देता है, मतलब थोड़ा सा झुका हुआ दिखाई देता है। और इसे हम एन और एस नंबर ये अल्फ़ाबेट से हमने इसे दिखाया है। It passes through the centre of the earth. The points N and S are called the poles of the earth. इसलिए एन और एस जो पॉइंट है उसको हम पोल्स कहते हैं। N is north pole, N जो है वो नॉर्थ पोल कहलाता है अर्थ का, और एस जो है वो साउथ पोल कहलाता है। If a circle were drawn around the surface of the earth exactly in between the north and south poles, it would divide the earth into two equal parts. और अगर एक सर्कल हम ड्रॉ करते हैं ना अर्थ पे, तो उससे नॉर्थ पोल और साउथ पोल दो भाग दिखाई देते हैं। It would divide the earth into two equal parts और इसकी वजह से अर्थ टू इक्वल पार्ट में हमें डिवाइड होती हुई दिखाई देती है। ये अभी मैंने आपको ग्लोब में समझाया है ना। This imaginary circle is called the equator. और ये इमेजिनरी सर्कल जो है उसको हम क्या कहते हैं, इक्वेटर कहते हैं। और the two equal parts it makes of earth are called the northern hemisphere and southern hemisphere respectively. और इसी इक्वेटर की वजह से जो अर्थ दो भाग में डिवाइड होती है, तो अप वाला भाग जो है उसे हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहते हैं और डाउन वाला जो भाग है वो सदर्न हेमिस्फीयर कहलाता है। स्टैंड कैंडल, इधर भी हमें एक एक्सपेरिमेंट दिया है। देखिए, stand a candle in the middle of a large table, draw a big circle around the candle, place a globe at any point on this circle and light the candle. See that it is dark in the room. Suppose that the candle is the sun. Observe which part of the globe gets the sun's light and which one does not. देखो यहाँ पे हमें एक एक्सपेरिमेंट दिखाया है। सी, यहाँ पे एक ग्लोब लिया है, और बीच में कैंडल है, है ना, और अर्थ को जो है हम धीरे धीरे रोटेट करेंगे इस सर्कल पे, तो हम रोटेट करते हुए जाएँगे। तो हम क्या देखेंगे, जहाँ पर कैंडल का जो लाइट है वह ग्लोब पे पड़ रहा है, वहाँ पर डे है। तो हमें जो कैंडल है उसे इमेजिन करना है कि वह सन है, और जब कैंडल का जो लाइट लाइट वाला पार्ट है जब ग्लोब के जिस भाग पर पड़ता है वहाँ पर डे है यानी दिन है, ऐसा हम समझेंगे, और जहाँ पर डार्क भाग है वहाँ पे रात है, ऐसा हम समझेंगे। तो जिस तरह से हम ये एक्सपेरिमेंट में समझते हैं उसी तरह से आपने हम लोग रोज देखते हैं, वास्तव में ऐसा ही होता है। सन का जो लाइटन भाग अर्थ के जिस भाग पर पड़ता है वहाँ डे होता है, और जहाँ पर नहीं पड़ता है वहाँ नाइट होती है। और ये इस तरह से अर्थ रोटेट होती जाती है और वेस्ट टू ईस्ट घूमती जाती है, और सन का जो भाग उस पर पड़ता है लाइट वाला भाग, वहाँ पे दिन होता है। तो इस एक्सपेरिमेंट से हम यह समझेंगे, ठीक है। Now looking at the globe from the direction of north pole, turn it anti clockwise. Same जो मैंने अभी आपको समझाया कि हमें जो ग्लोब है उसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाते जाना है, और इससे हमें पता पड़ता है कि अर्थ जो है it rotates from west to east, क्योंकि अर्थ जो है रोटेट हो रही है, खुद के आसपास घूम रही है, लेकिन कहाँ से घूम रही है, वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है। As the earth rotates its different part comes into the light of the sun one after the other and turn away from it also in the same order. जिस तरह से वह घूमते हुए सन के पार्ट में आ जाती है, यानी सन का जो लाइट वाले भाग के सामने आ जाती है, तो वहाँ पे दिन होता है। ये अभी मैंने आपको एक्सपेरिमेंट में समझाया। Now we see sunset and sunrise. यहाँ पे भी हमें एक एक्सपेरिमेंट दिया है। Stick a red bindi on the globe, set up the previous model of the globe and the candle, turn the globe anti clockwise, note when it is sunrise, noon and sunset at the location of bindi. See यहाँ पे ग्लोब है ना, देखिए यहाँ पे ग्लोब में रेड बिंदी दिखाई दे रही, दिख रही है। तो हमें बताया गया है कि सेम हमें उसे कैंडल के सामने रखना है। तो जहाँ बिंदी पर अगर जो भाग, बिंदी के भाग पर जब सन का लाइट पड़ेगा, सन का लाइट मीन्स कैंडल का लाइट जब पड़ेगा, तो कब डे हो रहा है, कब नून हो रही है, कब नाइट हो रही है, यह हमें टर्न बाय टर्न समझता जाएगा।
ठीक है, after one sunrise note when the next one occurs at the bindi. इस तरह हम ग्लोब को रोटेट करते जाएंगे और देखेंगे कि किस तरह समय पर सनराइज होता है, कब नून होती है और कब नाइट होती है। You will see that this happens when the earth completes one rotation, that is when it makes one complete turn around itself. इस तरह हमें पता पड़ता है कि जब वो अपनी पूरी एक रोटेशन पूरा करती है तो किस किस समय उस वहाँ पे दिन होता है, कब नून होती है मतलब दोपहर होती है, और कब नाइट मतलब रात होती है। This period of time that the earth takes to complete one rotation is called a day. और इस तरह से जब अर्थ अपना एक रोटेशन कंप्लीट करती है उसे हम डे कहते हैं, दिन कहते हैं। A day has two parts, day time and night time. दिन के दो भाग माने जाते हैं, एक दिन और एक रात, और सिंपली डे एंड नाइट जिसे हम दिन और रात भी कह सकते हैं। For the purpose of measuring time we divide the whole day into 24 parts. और हमने पूरे दिन को 24 आवर्स में, 24 घंटे में डिवाइड किया हुआ है। Each of which is called an hour. और हर एक भाग को हम एक घंटा कहते हैं। जो भी हमने 24 आवर्स हैं, जब हम उसे डिवाइड करते हैं तो हर एक घंटे में हम उसे डिवाइड करते हैं। ईयर, अब ईयर किसे कहते हैं? Now move the globe along the circle on the table. As you do this, keep rotating the globe and ensure that the axis does not change its orientation. Sorry. Eventually the globe will come back to its original place on the circle. This is how the earth revolves around the sun even as it rotates around itself. तो जो ग्लोब है उसको हमें खुद के आसपास घुमाते हुए सन के आसपास भी घुमाना है। खुद के आसपास तो वो घूमती जाएगी, लेकिन वेस्ट टू ईस्ट सन के आसपास भी घूमती जाएगी। और जब वो अपना एक राउंड कंप्लीट करके वापस अपनी पोजीशन पर आ जाएगी तब हम उसे कहेंगे कि वन ईयर कंप्लीट हुआ है। और यही वास्तव में होता है। The period of time the earth takes to complete one revolution around the sun is called one year. इस तरह से जब वह एक रिवॉल्यूशन सन के आसपास घूमकर कंप्लीट करती है तब उसे हम वन ईयर कहते हैं, एक साल कहते हैं। There are about 365 days and 6 hours in a year. एक साल में 365 डेज और 6 आवर्स होते हैं। नाउ लीप ईयर क्या होता है? In the Gregorian calendar the year is taken to have 365 days. अब हम लोग जो है कौन सा कैलेंडर अप्लाई करते हैं? ग्रेगोरियन। तो उसके अनुसार एक साल में 365 डेज होते हैं। It means that it count 6 hours less every year. इसका मतलब हर साल में से हम 6 घंटा 6 आवर्स माइनस करते जाते हैं। दैट मेक्स 24 आवर्स और 1 डे इन एवरी 4 इयर्स। इसका मतलब ये जो जब 6 घंटा हम लेस करते जाते हैं तो 4 ईयर्स में, फोर ईयर्स में वो कंप्लीट एक दिन बनता है। तो उस एक दिन को हम कहाँ पर जोड़ते हैं? फेब्रुअरी मंथ में। फेब्रुअरी मंथ में हम हमेशा देखते हैं ट्वेंटी एट डेज़ होते हैं, लेकिन हर फोर ईयर में उसमें एक दिन ज्वाइंट होता है, तो वो ट्वेंटी नाइन ईयर्स का फेब्रुअरी कहलाता है। तो जो यह जो सिक्स सिक्स आवर्स हम हर साल चार साल जो हम घटाते जाते हैं वो कहाँ जोड़ देते हैं? फेब्रुअरी में एक दिन में जोड़ देते हैं, जिसे हम ट्वेंटी नाइन डेज़ का फेब्रुअरी कहते हैं और इसे ही हम लीप ईयर कहते हैं। ठीक है। To make up for this lost one day, the month of February in Gregorian calendar has an extra day even fourth year. That year is called a leap year और उसी साल को हम लीप ईयर कहते हैं। It has 366 instead of 365 days and February has 29 instead of 28 days. ये अभी हमने मैंने आपको अच्छी तरह से समझाया है। Now, do you know? You know that the length of day and night is not always equal. हम देखते हैं कि रोज़ ही एक जैसा दिन और रात नहीं होते, एक समान दिन और रात होते हैं क्या? नहीं, क्योंकि हम अक्सर देखते हैं ठंड के दिनों में रात बहुत जल्दी हो जाती है और दिन भी जल्दी जल्दी दिन ढल जाता है और रात लंबी होती है। सुबह होते होते भी पाँच बजे, साढ़े पाँच, छः बजे तक भी five thirty, six o'clock, six thirty तक भी नाइट टाइम ही रहता है, अंधेरा ही रहता है। तो ऐसा कब होता है? विंटर्स में होता है। और अभी हम समर में क्या देख रहे हैं कि समर सीज़न में जो है दिन बहुत बड़ा होता है, सेवन थर्टी तक भी सनसेट मतलब होना स्टार्ट होता है। तो इसका मतलब है दिन और रात एक जैसे पूरे साल नहीं रहते हैं। This happens because of earth's inclined axis and its revolution around the sun. तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अर्थ जो है थोड़ी इंक्लिन्ड है, उसका एक्सिस जो है, एक्सिस पे से वो थोड़ी सी इंक्लिन्ड है, थोड़ी सी झुकी हुई है, उसी की वजह से दिन और रात में अन-, मतलब, अ, उसके टाइम में अंतर आता है कि कभी दिन बड़े होते हैं, कभी रात बड़ी होती है। In the northern hemisphere between 22 March and 23 September the days are longer than the nights. अब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ट्वेंटी सेकेंड मार्च और ट्वेंटी थ्री सितंबर जो होते हैं वह दिन जो होते हैं लंबे होते हैं और रात छोटी होती है। Therefore it is warmer there. इसकी वजह से अगर दिन बड़ा रहेगा तो नेचुरली क्या रहेगा? गर्म रहेगा। That is it is summer in the northern hemisphere. इसका मतलब कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर चल रहा है, गर्मी चल रही है। So however during this same period in the southern hemisphere the nights are longer than the days. और इसी समय में सदर्न हेमिस्फीयर में रात क्या रहेगी? लंबी रहेगी और जो दिन जो रहेंगे छोटे रहेंगे। The earth gets less heat in these parts and therefore it is winter in this southern hemisphere. तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का बिल्कुल उल्टा सदर्न हेमिस्फीयर में होगा। इस समय पर जो यहाँ पे रात लंबी होंगी और दिन जो रहेंगे वह छोटे होंगे। क्यों? क्योंकि क्या रहेगा? विंटर सीजन रहेगा।
In the period from 23 September to 22 March the days are longer. अभी उसका उल्टा 23 सितंबर से 22 मार्च तक डेज जो हैं वह लॉन्गर रहेंगे than the nights in southern hemisphere. तो 23 सितंबर से 22 मार्च के बीच में जो दिन है वह लंबे होंगे और रात छोटी होगी। किसके कंपेयर में? सदर्न हेमिस्फीयर के कंपेयर में। It gets more heat and it is summer there, और उस समय वहाँ पे समर होगा। In this period in the northern hemisphere it is the nights that are longer, और इस समय में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रात जो रहेगी वो लंबी रहेगी। The northern hemisphere gets less heat and it is winter there, और उस समय में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या रहेगा? विंटर रहेगा। बिल्कुल उल्टी पोजीशन चलती है समर और विंटर की, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में। Note that there may be differences in these dates due to the leap year. In India, summer, the rainy season and winter are considered to be the main season. We also divide the year into six season, और हम इस तरह से हम जो सीजन है उसको सिक्स सीजन्स में डिवाइड करते हैं। हमारे इंडिया में जैसे वसंत है, ग्रीष्म है, वर्षा, शरद, हेमंत एंड शिशिर, इस तरह से हम हमारे यहाँ पर सीजन्स डिवाइड करते हैं। Now see, this cycle of six season is called the Ritu Chakra, और इसी सीजन्स को हम क्या कहते हैं? ऋतु चक्र। Many of our festivals are connected with the seasons, और हमारे बहुत सारे जो फेस्टिवल्स हैं वो सीजन से कनेक्टेड हैं। Many of our songs and games are also related to the different seasons, और बहुत सारे हमारे सॉन्ग्स हैं, गेम, गेम्स हैं, वह सब भी इस सीजन से रिलेटेड हैं। फेजेस ऑफ मून, अब हम देखेंगे फेजेस ऑफ मून क्या होते हैं। हम देखते हैं ना डेली चंद्रमा जो है, डेली मून जो है वो हमें आकार में बदलता हुआ दिखाई देता है। तो ऐसा क्यों होता है, वी विल सी नाउ। तो इसमें क्वेश्चन है हमको, what is the name given to the changing shapes of the moon that we see. हम चेंजिंग शेप्स देखते हैं मून के, तो उसे क्या कहते हैं? ये हमने सेकंड थर्ड में भी पढ़ा है, है ना, कि जब शेप्स चेंज होते हैं उसे हम फेजेस ऑफ द मून कहते हैं। और what are the names of the days on which we see a round moon and on which we see no moon at all. हमें पता है कि राउंड मून हमें कब दिखाई देता है? पूर्णिमा के दिन। और नो मून कब दिखाई दे, नो मून कब होता है, मतलब जिस दिन हमें बिल्कुल मून दिखाई नहीं देता वो होता है अमावस्या। So the full moon and new moon क्या होता है वो हम देखेंगे। The moon revolves around the earth and earth revolves around the sun. हमें पता है मून जो है वो अर्थ के आसपास घूम रहा है और अर्थ सन के आसपास घूम रही है। However these two orbits intersect, और ये दोनों ऑर्बिट जो हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। Hence the sun, the moon and the earth are not always along a straight line. तो सन, मून और अर्थ हमेशा एक लाइन में नहीं आते हैं।
We see half of the moon surface which faces the earth. हमें मून का आधा ही भाग अर्थ पे से दिखाई देता है, जो कि हमें लाइट में दिखाई देता है, आधा भाग अंधेरे में होता है। तो मून से जो है अर्थ से मून को लाइट मिलता, sorry, moon surface which faces the earth, that is from the earth we see only one side of the moon. हम देखते हैं ना कि जो, हम देखते हैं कि जो मून है ना वो हमें अर्थ से दिखाई देता है, लेकिन अर्थ का वो क्या है एक्चुअली में सैटेलाइट है। तो उसका जो उजाले वाला भाग है वही हमें दिखाई दे रहा है। क्यों? तो moon has no light of its own. हमें पता है मून का अपना कोई लाइट नहीं है। We can see the moon because of sun's light that falls in it. तो जो सन की लाइट भी उस पर पड़ती है, उसी की वजह से हमें वह दिखाई देता है। On a full moon night we see the entire side of the moon that faces the earth. और फुल मून नाइट पे हमें पूरा भाग मून का दिखाई देता है, जिसे हम फुल मून नाइट कहते हैं। On a new moon night we can not see any of it. और न्यू मून नाइट के दिन हमें सन वो की वजह से, मतलब सन का जो लाइट है वो मून पर हमें दिखाई ही नहीं देता, इसलिए हमें मून भी दिखाई नहीं देता। From the full moon to the new moon, illuminated part of moon seen from the earth become smaller and smaller. Full moon से लेकर न्यू मून आने तक जो मून है उसका भाग स्मॉलर होता जाता है, उसकी फेजेस जो है वो कम कम हमें दिखाई देती हैं। From new moon to full moon it again grow bigger and bigger. और फिर से न्यू मून के बाद फुल मून आने तक जो मून है हमें ग्रो होता हुआ दिखाई देता है, बिगर और बिगर होता है। These different shapes of the moon that we see are called the phases of moon. और इसी डिफरेंट फेजेस को हम मून की फेजेस कहते हैं। शेप्स जो मून का हमें दिखाई देता है उसे फेजेस ऑफ मून कहते हैं। अब the lunar month and days, तिथि जिसे हम कहते हैं, वो क्या होता है? You know that it takes fourteen और fifteen days from new moon to full moon. अभी देखिए, न्यू मून से फुल मून आने तक फोर्टीन से फिफ्टीन डेज लगते हैं। सेम फुल मून से न्यू मून आने तक फोर्टीन टू फिफ्टीन डेज लगते हैं। This is the fortnight of waxing moon. और इसे हम क्या कहते हैं? वैक्सिंग मून कहते हैं। कब कब कहते हैं? देखिए यहाँ पे फोर्टीन और fifteen days from new moon to full new moon. New moon से फुल मून आने तक फोर्टीन से फिफ्टीन डेज लगते हैं, जिसे हम वैक्सिंग मून कहते हैं। After full moon, moon appears smaller and smaller and after 14-15 days it is new moon again. और फिर फुल मून के बाद फिर से मून छोटा-छोटा होता जाता, स्मॉलर स्मॉलर दिखता है हमें, और न्यू मून तक हमें न्यू मून के दिन वो दिखाई नहीं देता। This period is the fortnight of the waning moon और इसे हम वेनिंग मून कहते हैं। Thus the period from one new moon to the next is of 28 to 30 days, it is called lunar month. और इस तरह से जो 14 to 15 days, वैक्सिंग मून के और फिफ्टी फोर्टीन और टू फिफ्टीन डेज़ मिलाकर वेनिंग मून के। तो ये ट्वेंटी एट से थर्टी डेज़ का जो समय होता है उसे हम लूनार मंथ कहते हैं। Every day of the lunar month is called a tithi. और इस लूनार मंथ के हर एक दिन को हम तिथि कहते हैं। जैसे आपने मोस्टली सुना होगा ना, आज प्रथमा है, फिर द्वितीया है, तृतीया है, इस तरह से ये तिथि होती हैं, ठीक है। नाउ देखिए यहाँ पर फेजेस ऑफ मून हमें दिखाई दे रहा है, किस तरह से देखिए थोड़ा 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 ग्रो होता है और उसके बाद फिर ये फुल मून डे में हमें दिखाई देता है। इस तरह ये फेजेस ऑफ मून है, ठीक है। यहाँ पे हमें टेबल भी दिया है, the new moon. So the new moon हमने समझा फिफ्टीन डेज जो द न्यू मून से फिफ्टीन डेज का स्टार्ट होता है फुल मून, ठीक है, उसे हम वैक्सिंग मून यानी शुक्ल पक्ष कहते हैं। द फुल मून डे से फिफ्टीन डेज स्टार्ट होता है न्यू मून तक, उसे हम वैनिंग मून कहते हैं, जिसे कृष्ण पक्ष कहते हैं। The fortnight of the waxing moon plus the fortnight of waning moon, दोनों मिलाकर क्या बनता है, lunar month. So this is your lesson. और नेक्स्ट वीडियो में I will give you question answers. So what we have learn ये हम देख लेंगे। फर्स्ट हमने देखा the rotation of the earth causes day and night. हमें पता है कि अर्थ की रोटेशन की वजह से डे और नाइट होता है। The revolution of the earth around the sun and its inclined axis together cause the season. तो अर्थ का रिवॉल्यूशन जो सन के आसपास होता है और अर्थ जो जिसका एक्सिस इंक्लिन्ड हुआ है उसकी वजह से सीजन्स होते हैं। The revolution of the moon around the earth gives rise to phases of the moon. और मून जब क्या करता है अर्थ के, the revolution of the moon around the earth, मतलब मून जब अर्थ के अराउंड रिवॉल्यूशन रिवॉल्यूशन करता है तो इसकी वजह से फेजेस ऑफ मून होते हैं। The period from one new moon to the next moon is called a lunar month. अभी न्यू मून से लेकर नेक्स्ट न्यू मून आने तक का जो मंथ होता है उसे लूनार मंथ कहते हैं। ये twenty eight to thirty days का होता है। The fortnight ending on full moon is that of waxing moon. जो तो फुल मून जो होता है उसका जो फोर्टनाइट जो फिफ्टीन डेज जाते हैं उसे हम वैक्सिंग मून कहते हैं। और the fortnight that ends on a new moon is that of waning moon. और फोर्टनाइट मतलब जो फोर्टीन टू फिफ्टीन डेज हमारे न्यू मून तक जाते हैं that is called waning moon. The days of lunar month are called tithis. और जो लूनार मंथ का ईच डे होता है उसे हम तिथि कहते हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में you will get question answers of this lesson.